हेलो दोस्तो कैसे हो आप लोग दोस्तो आज हम अन्बोक्सिंग करने वाले हैं रिलाइंस एजी ओ होल सेल का पार्सल ठीक है तो ये दो पार्सल ओडर्स लगा है मेरे दोस्त ने और ये है कमल कलेक्शन नाम से आईडी इस ठीक है तो अभी हम इनको अन्बोक्सिंग करते हैं स तो पूबढ़ में उसके हैं अच्छे से पेक है कि नहीं है तो गाइस ये विल्कुल अच्छे से पेक है ये देखिए पॉलेतिन बिल्कूल एकतंग company बहुत अच्छी से पेकिंग करता है लेकिन इसमें थोड़ा सा doubt लग रहा है मुझे कि इसमें ये red tap लगा है तो हो सकता इसमें कोई mistake हो तो हो सकता इसमें कोई mistake हो ठीक है दोस्तो तो बोबाला फारसल बिल्कुल एक नमर पेकिंग में है लेकिन इसका थोड़ा सा क्या है कि मुझे ये लग रहा है इसमें देखने में कि ये टेपिंग लगा हुआ है तो दोस्तो फिर भी कोई बात नहीं हम बिना देके कैसे बोल सकते हैं कि कोई doubt है तो इसे unboxing करने के बात ही पता चलेगा कि इसमें क्या है मेरे भाई तो ठीक है दोस्तो वीडियो पड़ावाट ठीक है ये उठाली मैंने कैंची और इसको करते हैं unboxing ठीक है तो फटा फट काटता हूँ कट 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 अभी रोखो जा रहा ठीक है न हाँ तो दोस्तो यह मैंने unboxing कर लिया है और यह tape बड़ी आसानी से निखल रहा है इसका मतलब साइथ इस पारसल से चलकाने की गई है तो दोस्तो आप अंदर देख सकते हैं वाव बलेक कलर के कपड़े ओ हो रेड तो दोस्तो unboxing हो गई है और इसके अंदर निकले हैं यह तीन पीस आप ध्यान से देखिए तीन quantity ठीक है और हम इसको और unboxing करेंगे अंदर से कपड़े को भी चेक करेंगे कैसा क्या है पस अब हम इसको polythin को हटाते हैं tape को कट करते हैं तो दोस्तो अब हम इसको हटा रहें polythin को और इसमें तीन quantity निकला है यहीं नहीं अभी और सुनिए ठीक है जबकि मैंने चार orders लगाएते हैं तो कोई बात नहीं हो सकता एक chip का हुआ है फिर भी देखते हैं अभी यह वार कोट ठीक है जिसे हम इसको पापर डालते हैं तो यह वार कोट बहुत इंपोटेंट होता है तो आप जरूर इसको समाल करें तो दोस्तों अब यह तीन पीश निकल चुके हैं आपके सामने वान टू थ्री अब हम इसका कफ़ला चेक करा देते हैं आपको यह देखिए तो इस फूले तिन को रखते हैं एक तरफ और यह तीन कौंटिटी है तीन कौंटिटी निकला है आपके सामने जब कि मैंने čार मगाएं ते अगर फिलीब ना हो रहा है तो लो भाई मैं आपको बिल में देखा देता हूं यह देखे मेरे बाई हो पिल में लिखा है चार पीस्टिक है लेकिन आप गलत मुझे मस समझो ठीक है बिल में आप देख सकते हैं 4 कॉनटीक लिखे मैंने 4 योटटे लगाते हैं जबकि इसमें 3 निकले हुए हैं अब दोस्तों आप बताओ गलती किसकी है मेरी या मैंने गलती से ओडर दे दिया या कंपनी का तो दोस्तों आज की बीटी में बस इतना ही प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना माद भूलिये फिर से लाँगा कोई नाहसा अनबॉक्सिंग तब तक क्लिए वाई वाई टेक केर कुछ रहो और देते रहो मेरे प्यारे भाई हो बेनो खत्म बाई बाई टाटा गुडबाई गया